हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 12 मई 2021 और आज के डेट के जितने भी important current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। और वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि जितने भी रिलेटेड स्टैटिक पॉइंट्स हैं वो सभी हम कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, on which of the following date national technology day is observed. निम्नलिखित में से किस तारीख को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है? तो हर साल भारत में 11 मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे यानी कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। और इस साल के लिए थीम रखी गई है science and technology for a sustainable future. आपको थीम याद रखनी है science and technology for a sustainable future, और डेट याद रखनी है 11 मई को मनाया जाता है। ठीक है, सबसे पहली बार इसे मनाया गया था 1999 में, ये चीज़ याद रखिएगा। और इसे क्यों मनाया जाता है भारत में, तो इसको मनाने के दो रीज़न हैं। एक तो 1998 में जो पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट हुए थे उसकी एनिवर्सरी के लिए मनाया जाता है, उसको सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है इसे हर साल 11 मई को। दूसरी चीज़, भारत का जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है यानी कि भारत देश कितना आगे है टेक्नोलॉजी और साइंस क्षेत्र में, इस चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए भी और इसकी जो इम्पोर्टेंस है उसको हाईलाइट करने के लिए भी ये दिन मनाया जाता है हर साल। तो याद रखिएगा 11 मई national technology day. Next question है, on which of the following date international day of Argania is observed. निम्नलिखित में से किस तारीख को अर्गानिया का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो हर साल 10 मई को मनाया जाता है अर्गानिया का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ अर्गानिया। तो यहाँ पे अर्गानिया क्या है, तो ये जो आप पेड़ देख रहे हैं ये है अर्गानिया। एक्चुअली में ये एक आर्गन ट्री है, इसका नाम है आर्गन। ठीक है, इसे अर्गानिया स्पिनोसा के नाम से भी जाना जाता है। तो इसी पेड़ के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए ये दिन शुरू किया गया है। इसकी स्थापना इसी साल की गई है 2021 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा, और डिक्लेयर कर दिया गया है कि अब से हर साल 10 मई को मनाया जाएगा इंटरनेशनल डे ऑफ अर्गानिया। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी साल से शुरू हुआ है ये। तो ये जो पेड़ है ये मोरक्को के सब सहारन रीजन में होता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि इससे इनकम भी जनरेट होती है वहाँ पे लोगों की, साथ ही जो क्लाइमेट एडाप्टेशन है इसको भी इम्प्रूव करता है। तो इस तरह से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल रखे गए हैं उनको अचीव करने में ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसी कारण से इस दिन की स्थापना की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of New Delhi in the global prime residential index of Knight Frank. Knight Frank के ग्लोबल प्राइम रेसिडेंशियल इंडेक्स में नई दिल्ली की रैंक क्या है? तो नाइट फ्रैंक ने अभी हाल ही में प्रकाशित किया है ग्लोबल प्राइम रेसिडेंशियल इंडेक्स और इसमें नई दिल्ली की रैंक है 32, यानी 32वें नंबर पे रहा है नई दिल्ली। तो नाइट फ्रैंक जो है एक लंदन की प्रॉपर्टी कंसल्टेंट है और उन्होंने अभी हाल ही में ये इंडेक्स प्रकाशित किया है जिसमें ये बताया गया है कि जो अलग-अलग देश हैं वहाँ से लगभग 45 से भी ज़्यादा कंट्रीज़ को ऊपर वहाँ पे रिसर्च किया गया, उस पर सर्वे किया गया और ये देखा गया कि जो उनके रेसिडेंशियल प्राइसेस है उसमें कितना ज़्यादा मूवमेंट होता है। देखा जाता है कि कितनी ज़्यादा उनकी प्राइसेस बढ़ रही हैं, घट रही है, उसी के बेसिस पे ये इंडेक्स में रैंकिंग बनाई जाती है। तो भारत में दिल्ली रहा है बत्तीसवें नंबर पे भारत का, उसके बाद मुंबई रहा छत्तीसवें नंबर पे पूरे विश्व भर में, और बेंगलुरु रहा है चालीसवें नंबर पे। और टॉप के तीन देश कौन थे? तो तीनों ही देश चाइना के थे, ये तीनों थे शेंजेन, शंघाई और गुआंगझाऊ, ये तीन देश टॉप पे रहे थे। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो आपको फर्स्ट में कौन था, शेंजेन, याद रखना है। और भारत की तरफ से नई दिल्ली की रैंकिंग याद रखनी है बत्तीसवीं, क्योंकि नई दिल्ली सबसे ऊपर रहा है भारत की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which states police has launched mission Hausla for Covid patients. इस राज्य की पुलिस ने कोविड रोगियों के लिए मिशन हौसला शुरू किया है। तो अभी हाल ही में उत्तराखंड के पुलिस ने जो वहाँ पे कोविड रोगी हैं उनकी मदद के लिए वहाँ पे मिशन हौसला शुरू किया है। याद रखिएगा मिशन हौसला ये है क्या? तो ये एक ड्राइव शुरू की गई है उत्तराखंड पुलिस के द्वारा, ताकि जो भी कोविड से रिलेटेड वहाँ पे पेशेंट हैं, जो भी कोविड से परेशान हैं, जिनको कोविड हो चुका है, तो उनको ऑक्सीजन के लिए जैसे कमी पड़ती है, बेड्स की कमी पड़ती है, प्लाज्मा की कमी पड़ती है, तो ये सब कुछ ऑर्गेनाइज कराएगी वहाँ पे वहाँ की पुलिस। ठीक है, उनको हेल्प देगी कि वो आसानी से ऑक्सीजन बेड और प्लाज्मा उनको मिल सके। इसके अलावा इसी मिशन के अंडर में जो पीपल हैं उनको राशन भी दिया जाएगा, वहाँ पे जो बॉडी है, डेड बॉडी है, उनके क्रिमेशन का भी काम किया जाएगा। ठीक है, उनको कपड़े वगैरह भी दिए जाएंगे ज़रूरतमंदों को। तो इस तरह से कोविड रोगियों की मदद की जाएगी मिशन हौसला के अंडर में। बात कर लेते हैं उत्तराखंड की, तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं तीरथ सिंह रावत, गवर्नर है बेबी रानी मौर्य, विंटर की कैपिटल है देहरादून और समर की कैपिटल है गैरसैंण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has become first to adopt an online flood reporting system. Online बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली अपनाने वाला पहला भारतीय राज्य कौन बना है? तो अभी हाल ही में असम बन गया है भारत का पहला स्टेट ऑनलाइन फ्लड और रिपोर्टिंग सिस्टम को अपनाने वाला है। ठीक है, तो जो चीफ सेक्रेटरी हैं असम के जिष्णु बारुआ, उन्होंने अभी हाल ही में एक real time digital flood reporting and information management system को लॉन्च किया है, यानी कि एफ आर आई एम एस, ये याद रखिएगा शॉर्ट में एफ आर आई एम एस यानी कि flood reporting and information management system. और इसी के साथ ही असम भारत का पहला स्टेट बन गया है जिन्होंने ऑनलाइन फ्लड रिपोर्टिंग सिस्टम को अडॉप्ट किया है। ठीक है, बात कर लेते हैं असम की, तो यहाँ की कैपिटल है दिसपुर। चीफ मिनिस्टर बने हैं नए हिमंत बिस्वा शर्मा। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। गवर्नर हैं जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has represented India in the third Arctic science ministerial meet 2021।
तृतीय आर्कटिक विज्ञान मंत्री 2021 बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो अभी हाल ही में third Arctic science ministerial meet हुआ था 2021 का, और यहाँ पे भारत को रिप्रेजेंट किया डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने। Option number B Harshvardhan is the right answer. और हर्षवर्धन जी भारत के यूनियन मिनिस्टर हैं अर्थ साइंस के, और इसके साथ ही साइंस और टेक्नोलॉजी के भी मिनिस्टर हैं, ये याद रखिएगा। इस मीटिंग के लिए थीम रखी गई थी knowledge for a sustainable Arctic. Theme याद रखिएगा, knowledge for a sustainable Arctic. और ये जो मीटिंग है ये हुई कहाँ पे थी? ये हुई थी टोक्यो में। इसको आइसलैंड और जापान दोनों के द्वारा जॉइंटली रूप से ऑर्गेनाइज कराया गया था। तो हर्षवर्धन जी ने वहाँ पे बताया भारत के विज़न के बारे में कि जो आर्कटिक क्षेत्र है वहाँ पे भारत जो है रिसर्च करने की प्लान कर रहा है, साथ ही अलग-अलग देशों के साथ सहयोग करके भी वहाँ पे काम करने वाला है भारत। तो इसी चीज़ों के बारे में बताया वहाँ पे हर्षवर्धन जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has launched Eva chatbot to support village level entrepreneurs? किस बैंक ने ग्राम स्तर के उद्यमियों का समर्थन करने के लिए ईवा चैटबॉट लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है HDFC बैंक। अभी हाल ही में HDFC बैंक ने कॉमन सर्विसेज सेंटर यानी कि CSC के साथ मिलके ईवा नाम का चैटबॉट लॉन्च किया है, ताकि जो विलेज लेवल के एंटरप्रेन्योर हैं यानी ग्राम स्तर के उद्यमी हैं उनको सपोर्ट प्रदान किया जा सके। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये बैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। चैटबॉट का नाम याद रखेगा ईवा और बैंक का नाम याद रखेगा HDFC बैंक। ठीक है, तो ये जो चैटबॉट है ये CSC के डिजिटल सेवा पोर्टल पे लॉन्च किया गया है HDFC के द्वारा, ताकि वहाँ पे सपोर्ट प्रदान किया जा सके। इसका मेन एम ये है कि भारत के दूर दूर तक, मतलब जो ग्रामीण इलाके हैं जहाँ पे लोग हैं, उन तक बैंकिंग सर्विसेज को प्रोवाइड कराना, उन तक बैंकिंग सर्विसेज को पहुँचाना। बात कर लेते हैं HDFC बैंक की। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। हेडक्वार्टर है मुंबई में। चेयरमैन है श्यामला गोपीनाथ, CEO है शशिधर जगदीशन और टैगलाइन है we understand your world. Next question है, which Indian origin expert has been elected to National Academy of Sciences? किस भारतीय मूल के विशेषज्ञ को राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुना गया है? तो अभी हाल ही में शंकर घोष, नाम याद रखिएगा, शंकर घोष जी को चुना गया है नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस में। तो काफ़ी ज़्यादा ऑनर की बात है ये, काफ़ी ज़्यादा ऑनर की बात मानी जाती है। साइंटिफिक फील्ड में ये सबसे बड़ा ऑनर माना जाता है अगर किसी को नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस में चुन लिया जाता है। तो याद रखिएगा इंडियन ओरिजिन एक्सपर्ट हैं ये शंकर घोष जी और ये एक इम्यूनोलॉजिस्ट हैं। ठीक है, इनको हाल ही में नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के लिए चुना गया है। तो जो नए मेंबर्स होते हैं उनको कैसे चुना जाता है? तो जो पुराने मेंबर्स होते हैं नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के, वो चुनते हैं नए मेंबर्स को। तो टोटल इस साल 120 मेंबर्स चुने गए हैं, जिसमें से शंकर घोष जी भी एक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where does the Indian and Indonesian navies conducted PASSEX recently? हाल ही में भारतीय और इंडोनेशियाई नौसेनाओं ने पासेक्स का संचालन कहाँ किया है? तो अभी हाल ही में इंडियन नेवी और इंडोनेशियन नेवी ने मिलकर पासिंग एक्सरसाइज कंडक्ट कराया है सदर्न अरेबियन सी में। ठीक है, सदर्न अरेबियन सी में एक्सरसाइज कराई गई है। पासेक्स इसे शॉर्ट में कहा जाता है। ठीक है, पासिंग एक्सरसाइज को शॉर्ट में पासेक्स कहा जाता है। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज कराई क्यों गई?
तो भारत की जो नेवी है और जो इंडोनेशिया की नेवी है उनके बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए, साथ ही इंटर ऑपरेबिलिटी बढ़ाने के लिए ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई थी। तो भारत की तरफ से आईएनएस शारदा जो कि एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है और इसके साथ ही एक चेतक हेलीकॉप्टर ने पार्टिसिपेट किया इस एक्सरसाइज में। और बात कर लेते हैं भारत के चीफ ऑफ नेवल स्टाफ की, तो ये हैं एडमिरल करमवीर सिंह जी। और इंडोनेशिया की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है जकार्ता, प्रेसिडेंट हैं जोको विडोडो और करेंसी इंडोनेशियन रुपया। अगला क्वेश्चन है which space agency will launch Doge one mission to moon. कौन सी अंतरिक्ष agency Doge one mission to moon launch करेगी? तो इसका राइट आंसर है स्पेस एक्स। ठीक है, स्पेस एक्स लॉन्च करेगी Doge one mission to moon. तो अभी हाल ही में जो स्पेस एक्स के फाउंडर और सीईओ हैं एलन मस्क, उन्होंने बताया है कि 2022 के पहले तिमाही में ये मिशन लॉन्च किया जाएगा। और ये मिशन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये पूरी तरह से क्रिप्टो करेंसी का यूज़ करके इसका पेमेंट किया गया है। ठीक है, पहला ये कमर्शियल लूनर पेलोड है, इसका जो पेमेंट है ये क्रिप्टो करेंसी डोज कॉइन आपने सुना होगा, इस समय चल रही है न्यूज़ में, इसका यूज़ करके इसका पेमेंट किया गया है पूरा। तो इस कारण से ये नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो मिशन का नाम पूछ सकता है Doge one mission to moon, दूसरा कौन लॉन्च कर रहा है स्पेस एक्स, तीसरा किस क्रिप्टो करेंसी का यूज़ करके इसका पेमेंट हुआ है तो डोज कॉइन याद रखिएगा। इसे 2022 के पहले तिमाही में लॉन्च किया जाएगा फैल्कन 9 का रॉकेट का यूज़ करके। तो जो स्पेस एक्स है यहाँ के फाउंडर और सीईओ हैं एलन मस्क, इसकी स्थापना हुई थी 2002 में और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has won the ICC player of the month award for April 2021। April 2021 के लिए ICC player of the month award किसने जीता है? तो पाकिस्तान के स्कीपर बाबर आजम, ठीक है, इन्होंने जीता है ICC male player of the month award April 2021 के लिए। और अलीसा हीली जो ऑस्ट्रेलिया के विकेट कीपर बैट्समैन हैं, ठीक है, इन्होंने जीता है ICC female player of the month award April 2021 के लिए। तो दोनों नाम आपको याद रखने हैं, बाबर आजम ने जीता है मेंस का अवार्ड और एलिसा हीली ने जीता है वुमेंस का अवार्ड। इसके अलावा जो भुवनेश्वर कुमार है इन्होंने मार्च में ये अवार्ड जीता था मेंस में और वुमेंस में जीता था लिजली ली ने, ठीक है, इन्होंने भी मार्च का ही जीता था। और अभी अप्रैल में बाबर आजम और अलीसा हीली, ये नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Fortunato Franco passed away recently, he was associated with which sport. Fortunato Franco का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े थे? तो इसका राइट आंसर है फुटबॉल। ठीक है, तो हाल ही में पूर्व भारत के इंटरनेशनल फुटबॉलर फार्टूनाटो फ्रैंको का निधन हो गया है। ठीक है, नाम याद रखिएगा फॉर्टूनाटो फ्रैंको। तो उन्नीस सौ बासठ में जब एशियन गेम्स में गोल्ड जीती थी टीम भारत की, तो उस टीम के ये पार्ट थे। ठीक है, वो हुआ था जकार्ता में, ये याद रखिएगा। और इनका नाम याद रखिएगा फार्टूनाटो फ्रैंको, फुटबॉल से एसोसिएटेड थे ये।
तो अब समय है आज के क्विज़ का। आज के क्विज़ का क्वेश्चन है, who has been conferred with UNESCO World Press Freedom Prize 2021? UNESCO विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये रहे आपके ऑप्शन। मेक श्योर इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में। उसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है या आपका कोई सजेशन है तो आप बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपसे पूछा था who has been appointed as national president of FICCI ladies organisation. हाल ही में फिक्की महिला संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जिसका राइट आंसर है उज्ज्वला सिंघानिया। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूजफुल लगे होंगे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर बेल आइकन जरूर दबाइएगा और पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर मिलते हैं कल कुछ नए करंट अफेयर्स के साथ, तब तक के लिए take care and thank you guys.